जहानबाद के मदारपुर गुम्टी के पास उस समय अफरा तफरी मच गई जब एक युवक चल्ती ट्रेन से कूद पड़ा। चल्ती ट्रेन से कूदे युवक ने अचानक चोर-चोर का शोर मचाया जिससे आसपास के लोग भी चौक गए। बाद में जब लोगों को एक युवक भागता नजर आया तो उन्हें मामले की भनक लगी और आनन्फानन में वहां मौझूद भीड ने भाग रहे युवक को धर्दबोचा। फिर क्या था उसके चोर होने की जानकारी मिलते ही भीड ने उस युवक को रस्यों से बांध दिया और फिर खंबे से बांध कर उसकी जमकर पिटाई की गई। दरसल मामला पटना गया रेल खंड के स्वराजपुरी कॉलनी के पास की है। और मोबाईल लेकर भागने लगा। ट्रेन की गती कम होने के कारण ट्रेन पर सभार युवक भी ट्रेन से छलांग लगा कर नीचे आ गया। मदारपुर रेलवे गुम्टे इस्थित स्वराजपुरी कॉलनी के पास वो जब नीचे उतर कर शोर मचाने लगा तो आसपास के लोग भाग रहे चोर को धर्दबोशते हैं। उसके हाथ पैर बाम देते हैं और फिर उसकी जमकर पिटाई करते हैं। घटना की जानकारी जी आरपी एफ को भी दी जाती है। मौके पर पहुँची जी आरपी एफ ने चोर को लोगों के चंगुल से छुडाया और फिर अपने साथ लेकर गई। वहीं पिड़ित रेल यातरी ने बताया कि वो ट्रेन की गेट पर बैठ कर सुपरफास्ट एक्सप्रस से पटना से बिला गंच जा रहा था। इसी बीच जहानबाद में जब वो गेट पर बैठा था और अपने मोबाइल में कुछ देख रहा था। तभी नीचे खड़ा य पर स्थानिय लोग पकड़ लेते हैं और फिर उसकी जम कर धुनाई करतेते हैं आरोपी युवक को जी आर पीएफ अपने साथ ठाने ले गई और आगे की कार्रवाई की जा रही है। जहानबाद नीउस के लिए वीर भद्र सिनहा और फगबु की रपोर्ट उसके बाद क्या हुआ इसके बाद इसको पकड़ा नाम होगा तुम्हारा नाम हो तुम्हारा नाम हो तुम्हारा